हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, सीरियल Ghum hai kisikeypyarmain सई और विराट को एक साथ तो आप काफ़ी लंबे टाइम तक देख चुके हैं। बहुत काफ़ी लंबे समय से घर की लड़ाई को मिस कर रहे होंगे, क्योंकि घर में पाखी का ड्रामा और उसका रेडियो तो हमेशा चालू रहता है, लेकिन कुछ भी ऐसे लड़ाई झगड़ा अब तक नहीं देखने को मिला। लेकिन दोस्तों, अब कुछ ऐसा होने वाला है जो कभी भी आपने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा, क्योंकि अब लड़ाई झगड़ा ड्रामा तो होने वाला है, लेकिन वो बहुत भयानक होने वाला है, वो भी उन दो शख्स के बीच में जो अपन सोच भी नहीं सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, फाइनली जो लोग अपनी पर्सनल ट्रिप पर गए हैं, वहाँ पर खूब एंजॉय कर रहे हैं, अब उनके बीच में घमासान होने वाला है। अब दोस्तों, सई ने जो व्यवहार विराट के साथ किया है, विराट का गुस्सा तो आसमान पर होगा ही होगा, ये तो आप सभी को पता है। और इसी के साथ ही कमेंट सेक्शन में और सभी लोगों उसके रिव्यू पढ़ने के बाद ये साफ साबित हो रहा है कि अब जो सभी की फेवरेट थी सई, उसको लेकर भी गुस्सा अब लोगों के मन में है, क्योंकि सई के किरदार से ऐसा कुछ भी हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो ऐसा बिहेव करेगी और विराट की बेइज्जती वो कर देगी। और लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि विराट की जितनी बेइज्जती उसने की है वो बहुत ज़्यादा है, यहाँ तक कि वो सिर्फ उसका दिल रखने के लिए हमेशा तो कहती है कि वो उसके लिए भी कुछ करना चाहती है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक एनिवर्सरी भी वो उसके साथ सेलिब्रेट नहीं कर पाई, जहाँ पर विराट उसके लिए इतना कुछ करता है वो लेकिन अपने इस रिश्ते को मानती ही नहीं है। तो आखिरकार फिर वो चौहान निवास में रहती ही क्यों है? तो ऐसे में दोस्तों ऐसे कई सारे सवाल लोगों के मन में फिलहाल चल रहे थे इस एपिसोड को देखकर लास्ट में। अगर आपने वो एपिसोड नहीं देखा है तो कम्युनिटी में मैंने उसका लिंक डाला है, वहां जाकर आप देख लीजिएगा और उस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पर मैं आपको डेली एपिसोड की भी अपडेट देता हूं। तो ऐसे में दोस्तों यहां पर जो है सई और विराट, सई ने विराट के ऊपर तो बहुत गुस्सा कर लिया, लेकिन अब विराट की बारी है, जहां पर विराट का गुस्सा इतना बढ़ जाएगा कि वो सारा माहौल जो है उसे तोड़ फोड़ कर रख देने वाला है, यानी कि वो फोटोज वगैरह है जो सब उतारने लगेगा और केक वगैरह को सबको फेंक देने वाला है। और ऐसे में दोस्तों विराट का गुस्सा बहुत ज़्यादा होगा, सनी और मोहित भी उसे रोक नहीं पाएंगे, वो उसे रोकने की कोशिश जरूर करेंगे, लेकिन विराट साफ सई को कह देगा कि सई तुम्हें प्यार की भाषा समझ में ही नहीं आती है और तुमसे प्यार से बात करना मतलब भैंस के आगे बीन बजाने जैसा है, कुछ ऐसा ही वो कहते हुए आपको नजर आ सकता है। खैर सई भैंस के आगे बीन बजाने वाला सीन तो नहीं होगा, पर ऐसा ही कुछ आपको बोलते हुए देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर विराट का गुस्सा जो है वो वाकई में देखने लायक होगा, क्योंकि इतने देर से जो बेइज्जती का घूंट जो सही उसे पिला रही थी, ये कह कह करके आप लगते क्या है हमारा रिश्ते का एक डेफिनेशन आप मुझे देकर दिखाइए कि क्या है हमारा रिश्ता, उसका जवाब विराट उसे अच्छे से अब देने वाला है। और ऐसे में दोस्तों सई माफ़ी मांगने के बजाय जो है वहाँ से निकल जाने वाली है, भाग जाने वाली है, क्योंकि वहाँ से चले जाएगी, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है उससे। एंड यहाँ पर दोस्तों मैं आपको पिछले कई सप्ताह से लगातार बताते हुए आया हूँ, एंड कल तो आपने कई ऑन लोकेशन वीडियोस भी देख लिए होंगे, I hope अगर आप सीरियल की न्यूज़ देखते रहते हैं तो वहाँ पर वो आपको सीन भी देखने को मिल गया होगा, लेकिन आपने अगर वीडियोस देखे हैं तो आपको उसमें कुछ भी नया नहीं लगा होगा, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि सई विराट से नाराज होगी एंड अकेले निकल जाएगी, जहां पर उसकी मुलाकात जो है वो सम्राट से होने वाली है। अब दोस्तों वो बच्चे के थ्रू हो रही है क्योंकि बच्चे के पैर में चोट लगी है, सई उसका ध्यान रख रही है एंड वो ऑर्फनेज में पहुंचने वाले हैं एंड वहां पर सम्राट से सई की मुलाकात होने वाली है। एंड आपको दोस्तों अपकमिंग एपिसोड में जो प्रोमो आपको दिखाया जाता है छोटा सा एंड में, उसमें आपको देखने को मिल रहा होगा कि सई आकर बैठकर वहां पर विराट को कहती है कि मैंने आपके बड़े भाई यानी कि सम्राट दादा को ढूंढ लिया है। तो विराट की आंखों से आंसू रुकते नहीं है, लेकिन जब सई कहती है कि हमें वहां पर जाकर चेक करना है कि वो वाकई में सम्राट ही है ना, तो यहाँ पर विराट शॉक हो जाता है क्योंकि ये सबसे बड़ा टास्क है अब सम्राट की पहचान करना। और ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सई की मुलाकात सम्राट से होने वाली है और उसके बाद सई आकर बाकी लोगों को बताने वाली है एंड बहुत कुछ इंटरेस्टिंग यहाँ पर होने वाला है। पर दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये होने वाली है कि सम्राट को बिल्कुल नहीं पता होगा जब वो सई से मिलेगा कि सई का कोई नाता जो है वो चौहान निवास से भी है। तो क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सई जो है वो बहुत ही शातिर दिमाग से, बहुत ही समझदारी से सम्राट से मिलने वाली है, क्योंकि एक झलक जब वो सम्राट की देखेगी तो उसे यकीन नहीं होगा कि मैंने किसे देखा है एंड उसके बाद उसे रियलाइज होगा कि ये शक्ल जानी पहचानी है, चौहान निवास में मैंने इसकी बहुत सारी तस्वीरें देखी है एंड ये वही सम्राट है जिसके लिए मानसी ताई हर रोज़ आंसू बहाती है, हर रोज़ भवानी काकू अपने खंडोबा से ये प्रार्थना करती है कि उनका बेटा फिर से आ जाए और हर रोज़ विराट अपने सीनियर से, सम्राट के सीनियर से, ब्रिगेडियर सूद से बात करता है कि मेरा भाई की कोई इन्फॉर्मेशन है या नहीं। और ऐसे में सई बहुत हैरान होगी जब वो सम्राट को देखेगी। और यहाँ पर दोस्तों सई अपनी आइडेंटिटी छुपाते हुए भी आपको नजर आ सकती है सम्राट से, क्योंकि यहाँ पर सई जो है पहले ये खबर उक्ता करना चाहती है कि जिस शख्स से मिली हूँ वो केवल सम्राट जैसा दिखता ही है या वाकई में सम्राट है, क्योंकि महाबलेश्वर में सम्राट का होना किसी चमत्कार से कम नहीं, जो कि सम्राट बॉर्डर पर गया था, किसी सीक्रेट मिशन से उसको ऑर्डर देकर बुलाया गया था। तो ऐसे में दोस्तों सई फाइनली आने वाले एक से दो एपिसोड में सम्राट से मिल लेगी। लेकिन I think ये जो कैफे वाला सीन दिखाया गया है जहां पर सई विराट को बोल रही है कि मैंने विराट सम्राट दादा को ढूंढ दिया है, तो इसमें थोड़ा सा I think time लग सकता है, दो से तीन एपिसोड, क्योंकि इतने जल्दी तो सब कुछ होगा नहीं। आपको पता है कि सम्राट की एंट्री भी बड़े स्लो मोशन में होती है एंड सई भी उसे ढूंढने वाली है और बच्चों बच्चों का सीन भी आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसे में दोस्तों फाइनली कहें कि आने वाले एपिसोड में विराट की मुलाकात दो से तीन एपिसोड में सम्राट से हो जाएगी, तो ये एकदम सही होगा। एंड अगर आप instagram पर हैं तो आपने अभी देख ही रहे होंगे कि स्टार कास्ट का हर एक मेंबर एक वीडियो शेयर कर रहा है, जहां पर वो लोग कह रहे हैं कि रात आठ बजे आने वाला है, आने वाला है, आने वाला है। तो रात आठ बजे आने वाले दो से तीन एपिसोड में तो नहीं आने वाला है। एंड आई होप इस वीक के एंड में सम्राट आठ बजे पहुंचने वाला है वहां पर। तो ये भी आपके लिए एक ट्रैप की तरह है कि रात आठ बजे Ghum hai kisikey pyaar main देख लेना, सम्राट आने वाला पर नहीं आने वाला है। और इसी के साथ ही दोस्तों सिलसिला है ये चाहत का, ऐसा ही कुछ गाने पर पत्रलेखा भी डांस करते हुए नजर आ रही है, दिया लेकर सम्राट का इंतजार कर रही है, जो कि गले से उतरती नहीं है। वही बात जो कि सम्राट को बिल्कुल आने का इंतजार ही नहीं करी, उसे यकीन ही नहीं है कि सम्राट जिंदा भी है, वो आखिरकार दिया लेकर क्यों इंतजार करेगी सम्राट का। तो ये सब सीरियल्स के मेकर्स क्या दिखाना चाहते हैं एंड क्या मैसेज देना चाहते हैं, ये तो बस वो ही जाने, क्योंकि जो प्रोमो में होता है बेसिकली सीरियल Ghum hai kisikey pyaar main में वो कभी सीरियल में नहीं होता, ये अब तक का रिकॉर्ड रहा है। तो आप मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है इन सब चीज़ों का मतलब क्या है। पाखी दिया लेकर ढूंढ रही है एंड वो लोग आठ बजे आठ बजे कर रहे हैं, तो क्या कुछ एक्साइटिंग हो सकता है, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और आप मेरे साथ भी instagram पर सीधे जुड़ सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को तो आप दबा ही देंगे, क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट लगातार मैं आपको यहाँ पर पहुंचाता रहता हूं। मैं अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।